आपके वास कितना वे पैसा हो, फिर भी उस पैसों से सचा प्यार नहीं पा सकते हैं मुसिवक्त के वाद कोन क्या है यह हमें पता चल जाता है इसी दिम पर वेस्ट आज मैं आपको अवे कि 2007 की एक हॉलिवड थ्रिलर मिस्ट्री मूवी एक्स्पेंट करने वाला हो स्टार्टिंग के बाद ही मुवी जो डन लेती है, यह से बहुत ही इंट्रेस्टिंग बनाता है तो अंतर इस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आपको वीडियो चलगता है, तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर करतीजे अब बिना किसी तरीके, एक्स्पेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होते हैं, हर साल ओपरेशन के वक्त, 21 मिलियन लोगों को अनेस्टिशा दिया जाता है इन में से सिर्फ 30,000 लोगों को यह सूट नहीं होता ओपरेशन के वक्त को सोर नहीं पाते हैं, और यह बहुत ही दर्दनाग होता है इनके हाथ पेर पैरलाइस्ट होते हैं, यह पेन में एसुस करते हैं, पर कुछ भी कर नहीं पाते हैं इसके बाद हमें डॉक्टर जैक दिखा जाता है जैक हमें बता रहा था, कि जब आपकी डेद आनी हो, वो आ ही जाती है आप उसके लिए कुछ कर भी नहीं पाते मैंने बहुत सारे लोगों को ओपरेशन में लॉस्ट किया है पर आज पहली बार मेरे फ्रेंड को मैंने खो दिया उसके फ्रेंड का नाम है कले, वो गहता है कले जब आज सुबा उठा, तो किसके बार में सोच रहा होगा उसे लगता है को सैम के बार में सोच रहा होगा सैम है कले की गल्फेंड थी अब हमें फ्लैश बैक दिखाय जाता है Clay अपनी girlfriend Sam के साथ रह रहा था ये दोनों एक दुसरे से बहुत प्यार करते है ये दोनों अपनी relationship को लेकर बहुत ही serious है और Clay को अब सब कुछ चीज़े अपनी mother को बतानी है actual में से आमें Clay की mother के लिए काम करती है तो इस वाजे से वो बहुत ही जादा nervous था उसकी mother को उनकी relationship गलत लग सकती है वो आज उसे बताने के लिए बहुत ही डर रहा था Sam ने Clay को काम पर छोड़ दिया वो कहती है तुमें एक happy life deserve करते हो Clay उसे कहता है आज मैं मदर को बता ही दूँगा आज Clay की बहुत important meeting थी वो इसके लिए ज़रा डर रहा था वो अपने डॉक्टर फ्रेंड जैक से बात करता है यह वही डॉक्टर है जो हमें इस्टोरी बता रहा था वो कहह रहा था कि मैं कभी वह अपने फादर की तरह successful नहीं हो पाऊंगा जैक ने उसे कहा तो मैं इतना नहीं सोचना चाहिए इसके बाद क्ले जैक के साथ होस्पिटल में आया जैक क्याता है ओप्रेशन में बहुत सारे एरर हो सकते है जनरली लोग डॉक्टर को ही ब्लेम करना पसंद करते है क्ले का एक ओप्रेशन होने वाला था तो इसके प्रोसेजर जैक उसे बता रहा था एक्चुल में क्ले का हार्ट बहुत ही वीक है तो उसे हार्ट ट्रांस्परांट की ज़रूत पढ़ने वाली है वो अभी वेटिंग लिस्ट में है जब उसे हार्ट मिल जाएगा तब तुरंद उसके सरजरी हो जाएगी कले अपने फ्रेंड पर बहुत रस करता है तो उसे से हार्ट ट्रांस्परांट करवाने वाला था जैक ने कले को समझाया तुमारा ओपरेशन बहुत ही डेंजरेस है अगर तुमें अपनी लाइफ में कुछ करना होगा तो अभी कर डालो जिससे तुम प्यार करते हो उसे बता दो कि तुम उसे बहुत प्यार करते हो शायद इसके बाद तुमें कोई भी मोका ना मिले जैक से मिलने के बाद कले अपनी मदर से मिला उसका नाम है लीलित आज लीलित के साथ एक बहुत ही बड़े सर्जन थै उनका नाम था डॉक्टर जॉनाथन जॉनाथन ने बड़े-बड़े टीवे अक्टर्स का भी ट्रांस्प्लाइंट किया था रिलीज चाहती थी कि क्ले का ओपरेशन एक बेस डॉक्टर से गो पर क्ले अपने फ्रेंड पर बहुत ट्रस करता है राद में कले ने अपने ओफिस के पार्टी पर जापनीस कमपनी से बात की वो उनसे कहता है मेरा हार्ट वीक है पर मेरा दिमाग तेज है मैं आपको कोई भी नुकसान होने नहीं दूँगा उसका confidence बात करने का तरीका ये सब देखकर है कमपनी अब उसके साथ डील करने के लिए रेडी थी उसकी मदर उसवर बहुत ही प्राओड है कले ने नोटिस किया था कि शायद लिली जॉनतन को पसंद कर दिया तो उसके बारे में उसे ओ बात करता है लिली ने का तुम्हारे फादर की जाने के बाद मुझे किसी में भी इंटरेस्ट नहीं है जब फादर की डेथ हुई थी तो कले बहुत ही छोटा था तो लिली ने पूछा कि अपने फादर के बारे में तुम कुछ जानते हो Clay कहता है कि मुझे उनकी डेध ही याध है उनकी स्माइल याध है उसे अपने फादर के बारे में बात करना अच्छा नहीं लगता उसे लगता है कि उसके फादर बिजनेस में बहुत ही बेस्ट है और कभी भी उनकी जगा नहीं ले सकता यह एक पर हम देखते है Sam Lilit को उसके appointments के बारे में बताने के लिए आई हुई थी Clay ने अब तक अपनी मदर को कुछ भी नहीं बताया तो इस वज़े से Sam गुसा होकर वहाँ से जा रही थी Clay उसके पीछे बेज़ आया कहता है कि मेरे साथ चलो जाकर उसने अपनी मदर को सब कुछ बता दिया लिली दिन पर गुसा होकी कहती है Sam एक लायर है उस पर ट्रस नहीं कर सकती उसने Clay को समझाने की कोशिश की पर Clay मान नहीं रहा था लिली कहती है तुम उसे चुन सकतो या मुझे Clay कहता है कि ऐसा ultimateum देना गलत है और वो Sam के साथ यहां से चला गया Sam को इस जगड़े की वज़े से बुरा लगता है Clay ने कहा कि कभी न कभी तो होना ही था उसने अभी Sam को मैरेश के लिए प्रपोस कर दिया वो आज रादी उसे शादी करना जाता था वो अपने फ्रेंड जैक को बलाता है और जल्दी से जाकर शादी कर लेते है आज यह दोनों बहुत खुश थे है यह इंटिमेट होने वाले थे तब ही Clay को मैसेज आ जाता है Clay की सरजरी करे जिस हार्ट का वो वेट कर रहे थे यह फाइनली उन्हें मिल चुका है यह जल्दी से होस्पिटल में बहुश गए जैक सारे डॉक्टर से Clay को मिलवाता है लिलित को भी नोटिफिकेशन आ गया था तो वो भी यहाँ बहुश गई थी वो फिर से Clay को समझाने की कोशिश करती है कि जॉनदने बहुत ही अच्छे डॉक्टर है तुम्हें उनसे ही ओपरेशन करवाना चाहिए पर Clay इस बात के लिए नहीं मानता Clay ओपरेशन के लिए रेडी हुआ सम कहती है जल्दी से वापस आ जाओ हम अमारी न्यू लाइफ स्टार्ट करेंगे यह दोनों इसके लिए बहुत खुश थे वेटिंग रूम में लिलित अब भी सम से बात नहीं कर रही थी वेंडिंग मशीन से कुछ निकालने की कोशिश करती है तो सम ने कहा कि कभी-कभी आपको जरा वेट करना पड़ता है यह मशीन जरा फॉल्टी था सब डॉक्टर मिलकर आपरेशन के लिए रेडी होने लग गए तब यह वहाँ पर लेरी नाम का डॉक्टर आता है आज रात आपरेशन के लिए कोई और डॉक्टर आने वाला था दो समझे जर गए जैक सब से एता है सिर्फ खिलाड़ी चेंज हो गया है प्लान अब भी वही है यह operation करना continue करते है जैक निकले से का कि अब मैं तुम्हें एनस्टिशा दोंगा तुम सो जाओगे कुछ भी घर नहीं पाओगे इस नीन को तुम enjoy करना तुम्हें कुछ भी feel नहीं होगा एनस्टिशा देने के बाद कले को नीन आने लग गए वो अपने सबने में सैम को देखने लग गया अचानक से operation में जो भी हो रहा था यह सारी चीज़ों से feel होने लग गए जैसे के हमें movie के first में बताया गया था कभी कभी एनस्टिशा काम नहीं करता लोग पूरी दरीके से paralyzed होते है पर फिर भी सारी चीज़े महसूस कर बाते है अब clay operation की छोड़ी छोड़ी चीज़े महसूस कर रहा था वो चिला कर जैक को बताने की कुशिश करता है कि अब सब कुछ वो feel कर रहा है पर कुछ भी कर नहीं पाता उसके आगबन थी और सबको लग रहा था कि वो deep sleep में है जैक फिर उसे cut करना start करता है उसे बहुत ज़्यादा pain महसूस हो रहा था और वो कुछ भी कर नहीं पाया उसने अपने mind को control करने के लिए Sam के बारे में सोचना start कर दिया थोड़ी देर तो रिलाक्स रहा पर बाद में उसे अपने father की date याद आने लग जाती है उसे बहुत सारी random सी memories याद आती है तो उसमें Sam सो first time कैसे मिला था ये भी उसे याद आता है Sam Clay के लिए curious थी तो उसके room में आ गई थी उसकी सारे चीज़े देख रही थी Clay ने उसे पकड़ लिया था और इसी तरीके से उनकी love story स्टार्ट हुई थी इनकी first date पर Sam Clay को Brooklyn लेकर गई थी Clay बहुत ही ज़ादा अमीर है तो कभी भी उसने Brooklyn को देखा नहीं था इसके parallel में हम देते हैं Sam और Lily जब वेट कर रहे थे तो Sam के पास एक डॉक्टर आया वो उसे पुछता है कि मैंने यहाँ पहले तुम्हें कभी देखा है Sam ने उसे अपनी रिंग दिखाए तो वहाँ से हो चला जाता है Lily नोटिस करती है कि Sam ने दो रिंग्स पहनी है उसे पता चला Sam और क्ले ने आज रहाती शादी की थी ये बात उसे अच्छी नहीं लगती Sam की पर्ज नीचे गे तो उसमें कले की सब मेडिसिंस रखे हुई थी वो हमेशा कले का खैल रखती थी ये Lily ने देखा और वो रेलाइस करती है कि Sam भी कले से बहुत प्यार करती है उसके लिए केर करती है तो अब वो ज़रा रिलाइस थी Lily ने कहा कि कले को अलग-अलग अलरजी से पर Sam को इसके बारे में पता था Lily सिर्फ Sam के लिए वरीड थी Sam आकर उसे गले लगा लेती है फिर से हमें कले का ओपरेशन दिखाया जाता है डॉक्टर लैरी जरा ब्रेक के लिए यहां से चला गया तो सारे डॉक्टर्स मिलकर डिस्कस करने लगते है इन में से एक डॉक्टर पटनाम ने कहा कि अब हमारी प्लान का क्या लैरी हम पर नजर रख रहा है जैक कहता है कि लैरी रंग है उसे कुछ भी याद नहीं होगा अब ब्रेक के वक भी हो दारू पी रहा होगा इनका प्लान था कि कले को इस ओपरेशन में हो मार डालेंगे और इसी प्लान को कंटिनू करने वाले थे इस सब बातें के लिए सुन रहा था इससे वह बहुत ज़ादा डिस्टर्ब हो गया वो उट कर यहाँ से भागनी के कोशिश करता है उसे लगा कि वो उट शुका है पर वो वही बेट पर पड़ा हुआ था उसी के माइंड में अलग-अलग जगा पर वो खुम रहा है लैरी जब बहार आया तो सैम उसे बात करती है कहती कि ओपरेशन कैसा चल रहा है लैरी ने का कि सब कुछ ठीक है पर सैम नोटिस करती है कि लैरी ट्रंग है उसने उसे का कि तुम यहाँ पर काम नहीं करते वहाँ अंदर चल क्या रहा है यह देखने के लिए सैम उपरेशन ठीकर में आके सैम ने जैक से पूझा कि लैरी यहाँ पर कैसे है उसके जगह पर तो कोई और आने वाला था पटनमों से कहता है कि लैरी को कुछ भी समझ मिने आएगा सब कुछ हमारे प्लैन के एकॉर्डिंग ही होगा इसका मतलब है सैम भी इनके ब्लैन में शामिल थी क्ले से तो उसके मैरेश हो गई है तो उसके मर जाने के बाद सारी प्रॉपर्टी उसे ही मिलने वाली है तो उसी ने इसा प्लैन बना हुआ था जैक को रियलाइस्ट हुआ था कि क्ले के साथ जो वो कर रहा है यह बहुत ही गलत है वो डर रहा था और अब यह उपरेशन वो गंप्रिट नहीं करने वाला था सैम उसे समझा थी कि सब कुछ ठीक हो जाएगा इसे को कुछ भी शक नहीं होगा जो उनने स्टार्ट किया है वो फिनिश करते है क्ले सारी चीज़ों को लेकर सोचने लग गया अपने सब कॉंशेस माइन में उसे याद आता है यह जैक के ओफिस में उसने सैम का फोटो देखा था पहले सैम और जैक यह दोनों एक साथी काम करते थे क्ले को फजाने के लिए सैम ने अपना नाम चेंज कर लिया फिर भी उसकी आखों में आसु आकर जैक ले का हार्ट बदल देता है और इस हार्ट को बन करने के लिए एक इंजेक्शन उसे इंजेक्ट करना था यह जैक को करना सही नहीं लगता वो डर रहा था तो सैम खुद इंजेक्शन हाथ में लेकर ले को दे देती है कले के अपने प्यार के हाथों ही डेथ होके सैम को उसके लिए कुछ भी महसूस नहीं होता जब वो वापस लिलित के पास आए तो गहती कि ओपरेशन टेटर में सब कुछ ठीक है लिलित को लग रहा था कि कुछ ना कुछ तो गरवड है अब तक डॉक्टर को आज आना चाहिए था सैम उससे यह दी कि सब कुछ ठीक हो जाएगा कले को कुछ भी नहीं होगा उसके पास जीने के लिए बहुत साइर रीजन्स है फिर से हम कले का सबकॉंशन देखते हैं और वो बहुत स्याइड था उसे अब कुछ भी समझ में ने आ रहा था कले का सबकॉंशन घर आता है अपनी डेथ का वेट करता है लेरी जब उने ब्रेक से वापस आया तो जैक इस तरीके से ब्रिटन करता है कले का हाट खराब था इसी वज़े से उसकी डेथ हो गई इसके बाद जैक जाकर लेलिट को पता देता है कि कले का हाट सही नहीं था उसके डेथ हो गई है लेलिट उस वर बहुत गुस्सा हो गई कहती कि सब कुछ तुमारी वज़ेस हुआ है डॉक्टर लेरी लेलिट के पास है कहती है हमें आपकी पर्मिशन चाहिए कले को हमें बैपास से निकालना है लेलिट पूछ थी कि इसका क्या मतलब लेरी ने कहा कि कले अब भी जिन्दा है पर उसके बास हार्ट नहीं है वो सिर्फ मशीन के सहारी जी रहा है वो इस तरीके से हमेशा नहीं जी सकता लेलिट ने कहा कि फिर उसके लिए अलग हार्ट ले करा लेरी कहता है इस तरीके से इजिली हार्ट नहीं मिलता वो उसके लिए कुछ भी नहीं कर सकते लेलिट कहती कि मुझे सोचने के लिए वक्स चाहिए सब लोगों को उसने बाहर निकाल दिया वह जगा वर बेटी और उसके पास जो भी गोलिया थी ये सारी गोलिया उसने ले ली उसकी वही पर डेथ हो जाती है अब हम देखते हैं कि Clay के सब conscious में लिलिट भी उसके पास आ चुकी है ये दोनों एक दुसरे से बात कर सकते थे लिलिट ने सुसाइड करने से पहले जॉनाथन को कॉल कर दिया था तो उसकी सारी टीम यहाँ पर पहुच जाती है लिलिट अपना हार्ट लेको दे सके इसी वज़े से उसने ये सब किया हुआ था जल्दी से जॉनाथन हार्ट लास्पांड के लिए रेडी हो जाता है जॉनाथन ने आपर पहुचने के बाद सब कुछ समझ चुगा था कि जैक ने किया क्या है जैक के साथ जो भी डॉक्टर है ये जल्दी से डर कर वहाँ से भागने लग जाते है फिर से में क्ले का सबकॉंशनस दिखाया जाता है क्ले मदर से पुछता है कि आप यहाँ कैसे क्या आपको सब कुछ पता था मदर कहती कि पहले तो मुझे कुछ भी पता नहीं था पर सैम ने जब वेंडिंग मशीन से कुछ निकालने में मेरी हेल्प की तो मुझे पता चला कि वो यहाँ पर काम करती थी मैंने उसकी बैक चेक की तो मुझे उसके मेल्स मिले उससे चीज कन्फर्म हो गए जब मुझे तुमारी डेट के बारे में पता चला तो सारी चीज़े क्लेर हो गई थी वो उसे बचाने के लिए कुछ भी कर सकती थी हम देखते हैं कि सारे डॉक्टर्स भाग रहे थे पर लैरी ने पुलिस को बुला लिया लिलित का हार्ट निकाल कर कले का ट्रांस्प्लांट हो रहा था जैक साइम को लेकर अपने ऑफिस में आ जाता है कहता है कि हम जल्दी से यहां से भाग चलते हैं सैम ने कहा कि मुझे भागने की जरूरत नहीं है मैं अब भी कले की वाइफ हूँ हमने क्या क्या इसके बारे में किसी को भी पता नहीं है वो जैक को लॉक करकर जा रही थी तो जैक कहता है जो सिरीज तुमने कले को दी थी उस पर तुमारे फिंगरप्रिंट से है तुम्हें बच नहीं सकती सैम को पच्टा होने लग गया वो जैक के साथ जाना चाहती थी पर जैक अब यहां से नहीं जाना चाहता उसे पता है कि उसने बहुत गलत किया और इसकी सजा वो भूतने वाला है सैम को पुलिस पकड़ लेते हैं हम फिर से कले का सबकॉंशिस देखते हैं कले अपनी मदर से गयता है या अब मैं आगर जिन्दा भी रहा तो मेरे लिए उस वर्ल्ड में कोई भी नहीं है वो अब मरना चाहता था अपरेशन के वक्त लेका ये अच्छा नहीं है अगर पेशन कोई जिन्दा रहने की चाहत ना हो तो अपरेशन फेल हो सकता है पेशन का रिस्पॉंस है बहुत इंपॉर्टन होता है मदर ने कले से कहा कि तुम बहुत स्ट्रॉंग हो तुम अकेली सब कुछ कर सकते हो कले ने कहा कि मैंने बहुत कोशिश की पर मेरे फादर की तरह में सक्सेसफुल नहीं हो पाया मदर कहती कि तुमारे फादर से बिजनेस में सक्सेसफुल थे ऐस अ परसन वो इतने अच्छे नहीं थे जिस दिन उनकी डेथ हुई थी इसके बारे में मदर ने कले से कहा उस राद उनका बहुत बड़ा जगड़ा हो रहा था फादर ने मदर को भी मारा था गुसा आओकर वो कले को भी मारने वाले थे तबि मदर ने एक रॉड लेकर उनने मार दिया हुँ उपर के फ्लोर पर थे और वहाँ से नीचे के लिए